हेग गाईज वेलकम बैक तो मैं यूटूब चैनल माइनेम ही शुभम आप देखो टैग भी शुभम आज किस वीटर में आपके साथ सेयर करने वाला हूँ सब्सक्राइब करते हैं इन सारे चीज़ों के बारे में तो चली जानते हैं कि सब्सक्राइब कर लेने के लिए आप अगर आप 50,000 सुपीज प्लस सरली अन करते हो इस कार्ड के लिए अपको कार्ड मिल जाएगा इस कार्ड की फीस की बात करूँ तो फॉर्ट रिपन लाइन प्लस जिश्टी है यूजर रेटिंग की बात करूँ तो 5 पीस से मिले हैं 4.5 इस की कार्ड के बैनेफिट फीचर को जान लेते हैं तो जैसे आपको कार्ड मिलता है आपको 5,000 रुपीज का गिफ्ट वाउचर मिल जाता है यानि कि अगर आप 4,999 का पेमेंट अगर आप कर देती हो तो आपको 5,000 रुपीज का गिफ्ट वाउचर मिल जाता है यानि कि 5,000 दो गिव उसका आपको गिफ्ट वाउचर आपको मिल जाएगा इस क्रेटी कार्ड में आपको 6,000 रुपीज तक का मोभी टिकट आपको हर एक साल फ्री आपको मिलेगा बाकी इस की कार्ड से थी लाक्स या फो लाक्स रुपीज का एन्वली बिस्टिस पर स्पेंडिंग कर लेते हो तो आपको 10,000 bonus reward points मिल जाता है या अगर आप 5 लाक्स या 8 लाक्स रुपीज तक कर लेते हो तो आपको 50,000 bonus reward points आपको मिल जाता है बाकी 100 रुपीज का spending करते हो dining departmental store grocery spend पर तो आपको 5 rewards points मिलेगा बाकी अगर आप 100 रुपीज का spending करते हो कहीं पर भी तो आपको 2 rewards points मिलता है एक साल के अंदर में आपको 6 airport lounge access मिल जाता है इंडिया के बाहर के लिए इंडिया के अंदर के लिए 8 airport lounge access आपको मिल जाता है इस के कार्ड के ये complete benefit feature नहीं है इस के कार्ड के उपर मैंन को लिंक मिल जाएगा वहां से जाकर उस वीडियो को आप देख लेना तो चली जानते कि टॉप नंबर टू पे कौन से क्रेडिट कार्ड है उसके बारे में उससे पहले बता दू कि प्लीज चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ये बगल की बेल एकन को जरूर दवाईए क्योंकि इस चैनल पे आपके लिए फाइनेंस लिटेट वीडियो बैक टू बैक लेकर आती रहते हैं चली जानते कि टॉप नंबर टू पे कौन से क्रेडिट कार्ड है टॉप नंबर टू पे आता है इस प्राइम क्रेडिट कार्ड के अनवाली फिक की बात करो टू तिरिपन लाइन प्लस जेश्टी है इस कार्ड को लेना अगर आप चाहते हो तो 40,000 प्लस अगर आप सेली अर्न करते हो तो इस कार्ड के लिए अप्राई कर लेना कार्ड आपको मिल जाएगा यूचे रेटिंग की बात करो तो 5 में से मिले हैं 4.5 फिश्टर चली इस क 100 रुपीज पर 10x रिबोर्ट पाइंस आपको मिल जाता है बाकी 100 रुपीज का स्पेंडिंग कहीं पर भी करोगे तो आपको 2 रिबोर्ट पाइंस मिलेगा एक क्वाटर के अंदर में 50,000 या उससे ज़्यादा की स्पेंडिंग कर लोगे तो आपको 1000 रुपीज का फिज्य ह 100 रुपीज का स्पेंडिंग करते हो विस तरह फ्लाइट पे तो आपको 9 कलब इस तरह पॉइंट मिल जाता है इस पॉइंट को आप यूज कर सकते हो विस तरह फ्लाइट बुकिंग करने में बाकी एक साल के अंदर में 4 कंपलामेंटर एरपोट लाउंज अक्सिस आपको मि लेगा इस करड़ का अभी सेम है कंप्लीट वेनिफिट फीचर नहीं है यह कंप्लीट वेनिफिट फीचर अगर देखना चाहते हो तो इसके उपर ओलड़ी मैंने एक वीडियो बना रखी है उस वीडियो को देखिए आपको पूरी जानकारी आपको जानने को मिल जाएगा तो चली जानते है कि टॉप फ्री नमर पे मैंने कौन से क्रेडिट कार्ट को रखा है इस वीडियो को अपलाई किया बहुत लोगों का अप्लीकेशन रिजक्त हुआ तोगी इस क्रेट कार्ड को जो बैइफिट फीचर हो काफी अच्छा था अभी की डेट में कुछ दिन प की benefit feature कम कर दिया तो अभी updated क्या benefit feature है चलिए हो जानते हैं इस card के आनवली fee की बात करो तो तो 999 plus GST है इस card को अगर आप लेना चाहते हो तो 30 थावजन प्लस salary earn करते हो तो इस card के लिए apply कर लेना card आपको मिल जाएगा अभी इस card के benefit feature को जान लेते हैं तो इस card से online आप कहीं भी spending करोगे तो आपको 5% का cashback मिलेगा लेकिन इसमें star लगा हुआ है star का मतलब यह होता है कि यह जो 5% का cashback है यह unlimited नहीं है कुछ न कुछ capping है कितना capping है इसके उपर भी मैंने already complete वीडियो बना रखी है तो अगर आप देखना चाहते हो तो description box में link मिल जाएगा वहाँ से जाकर देख सकते हैं बाकी 1% का cashback मिलता है offline आप कहीं भी spending करते हो तो इस credit card का अल्मोस्ट अल्मोस्ट complete benefit feature है इसके क्या capping है कितना cashback मिले सकते हो एक महिने के अंदर में यह सबी जानना है तो आपको description box में link मिल जाएगा वहाँ से जाकर complete video देख लीजे तो यह top 3 credit card है SBAE card का तो कौन सा card आपको लेना चाहिए कौन सा card नहीं लेना चाहिए last में बताऊं तो आपको अगर budget अच्छा है आपकी ज़्यादा तरह spending होती है तो आप SBAE का prime credit card ले सकते हो नहीं तो SBAE का cashback credit card ले सकते हो बाकी अगर आप middle class family से belong करते हो आप एक average credit card लेना चाहते हो लेकिन उसमें भी काफी अच्छे benefit feature मिलता हो तो मैंने already एक best credit card के बारे में वीडियो बना रखी है उसका भी link मैं वीडियो का recent box में दे दूँगा आप उसको भी देख लीजेगा जिसमें आपको मैंने top 3 credit card के बारे में detail करी है उस credit card में से कोई भी एक credit card ले लेना आपकी requirement fulfillment हो जाएगी तो कैसे लगी वीडियो comment करके जरूर बताएगा मिलना चाहते हो तो इन सारे connect कर सकते हो कैसे लगी वीडियो comment करके जरूर बताएगा वीडियो अच्छा लगाओ वी जरूर बताएगा वीडियो